इस कार्यक्रम के प्रसारण सहयोगी हैं सौभाग्य कोहिनूर श्रीमान संजय जैन, श्रीमती ममता जैन परिवार, ग्रेटर कैलाश दिल्ली। सौभाग्य भक्त श्री मनीष जैन, श्रीमती ऋतु जैन, गरिमा जैन, लक्ष्य जैन परिवार, राणा प्रताप बाग दिल्ली। सौभाग्य भक्त श्री तरंग जैन, श्रीमती तनु जैन, इताशा जैन, एकांश जैन परिवार, जैन कॉलोनी दिल्ली। सौभाग्य भक्त श्री अश्विनी जैन, श्रीमती निशा जैन, रितिका जैन, स्वस्ति जैन, सिद्धांत जैन परिवार, सीसी कॉलोनी दिल्ली। सौभाग्य भक्त श्री वीरेंद्र जैन, श्रीमती मुकेश जैन, साकेत दिल्ली। सौभाग्य भक्त राजीव जैन, श्रीमती रीटा जैन, विजयनगर दिल्ली।
महानुभाव, कहा जाता है मनेव मनुष्याणाम कारणम बंध मोक्षयो, कि मन ही मनुष्य के बंध और मोक्ष का कारण है। मनुष्य ही निशान कर्मों का बंध कर लेता है और मनुष्य ही इंसान कर्मों से छूट भी सकता है। निश्चित रूप से त्रियोग के बिना जीवन में कोई कार्य संभव नहीं है। मन योग, वचन योग और काय योग, इनके तीनों के मिलने से ही हम वंदना कर सकते हैं, स्तुति करते हैं। श्रावक लोग एक दूसरे के प्रति प्रेम व्यवहार भी मन वचन काय के मिलने से करते हैं। लेकिन इसमें यदि किसी की मुख्य भूमिका है तो वह मन की है, क्योंकि इंसान का मन यदि स्वस्थ है तो उसका वचन अपने आप स्वस्थ हो जाएगा। कई बार लोग मेरे पास में आते कह रहे आज बड़ा मूड अपसेट है, आज माइंड सेट नहीं है, तो बस उसके द्वारा इस तरह की हरकतें हो जाती हैं कि जो वह सोचता भी नहीं और बाद में पछतावा होता है। मैं भी सोचता हूं, मेरे साथ के लोग भी सोचते हैं, मेरे पास आने वाले भी सोचते हैं, हर कोई यही सोचता है कि उस समय मैंने ये कार्य गलत कर दिया और बाद में इंसान को पछतावा होता है। क्योंकि मन स्वस्थ होगा तो जीवन स्वस्थ होगा। और कहते हैं स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और काम में व्यस्त रहिए। पहले के जमाने में लोग कहते थे खाओ पियो मस्त रहो, और आजकल के जमाने में लोग कहते हैं खाओ पियो और सुस्त रहो। पहले के जमाने में लोग कहते थे कि अरिहंत नाम लड्डू और सिद्ध नाम घी, अरिहंत नाम लड्डू और सिद्ध नाम घी और साधु नाम मिश्री तो घोल घोल पी। अब आप लोग लड्डू कैसे पी सकते हैं आदमी? अरिहंत नाम लड्डू और सिद्ध नाम घी और साधु नाम मिश्री तो घोल घोल पी। कि कहते हैं जब आदमी का बुढ़ापा आता है तो लड्डू को दूध के साथ में खाना पड़ता है, खिचड़ी खाना पड़ती है, दलिया खाना पड़ता है। दलिया बीमारों का खाना नहीं है, दलिया बुजुर्गों का खाना नहीं है, बल्कि दलिया हल्का खाना है, खिचड़ी हल्की खानी है कि जिसके खाने से आपका शरीर स्वस्थ चले। तो मन स्वस्थ करने के लिए क्या करें? तो अरिहंत नाम का लड्डू ले लो और सिद्ध नाम का घी और साधु नाम की मिश्री। कि अरिहंत भगवान लड्डू की तरह, लड्डू कैसा होता है? गोल होता है। लड्डू को आप कहीं से भी खाओ, लड्डू आपको मीठा ही लगेगा, चाहे शुरू से खाओ, चाहे बीच से खाओ, चाहे मध्य से खाओ, चाहे अंत से खाओ, लड्डू आपको मीठा ही स्वाद देगा, बशर्ते लड्डू यदि मिठाई का होगा तो। आजकल लड्डू बन रहे हैं, इमली लड्डू। एक दिन मैं बिहार कर रहा था, रास्ते में कुछ दिनों पहले, तो एक दुकान के बाहर लिखा था कि राम लड्डू यहाँ मिलते हैं। तो मैंने पूछा राम लड्डू कौन सा हो गया? आज तक तो सुने थे कि मोतीचूर का लड्डू, बेसन का लड्डू, आटे का लड्डू, खोपरे का लड्डू, शक्कर का लड्डू, लेकिन राम लड्डू क्या है? तो बोले महाराज जी एक पकौड़ी टाइप का आइटम है, उसको राम लड्डू कहते हैं। देखिए संसार की स्थिति देखिए कि राम भगवान की फोटो यदि जमीन पर गिर जाए तो लोग उठाकर उसको पैर से छूते हैं और राम लड्डू गपा खा रहे हैं। राम लड्डू क्या है? तो विषय पे आते हैं। मैं आपको बता रहा था कि मन ही मनुष्य के बंध और मोक्ष का कारण है। तो अरिहंत नाम का लड्डू होता है कि अरिहंत नाम कैसा है, ये कैसा भी लो अरिहंत नाम अच्छा ही लगता है। और सिद्ध नाम घी, कदाचित लड्डू ना मिले तो चल जाएगा, लेकिन रोटी में घी होना तो जरूरी है। और आज के समय में इंसान को रोटी का घी किस कौन सा अच्छा लगता है? जो दूसरे की रोटी में होता है। लेकिन सिद्ध नाम का जो घी है वह तो सभी के लिए पर्याप्त है, सभी के लिए पूरा है, सभी के लिए बराबर है। तो लड्डू के बिना चल जाएगा, लेकिन घी के बिना नहीं चलेगा। और साधु नाम मिश्री, लड्डू हर कोई नहीं खा सकता, घी हर कोई नहीं पचा सकता, लेकिन शक्कर ऐसी चीज है कि डायबिटीज पेशेंट भी खाना चाहता है। तो इसलिए तो कहते हैं अरिहंत बनना सरल नहीं है, सिद्ध बनना तो बहुत मुश्किल है, और साधु बनना हल्का सरल है। साधु बनने के बाद अपने जीवन का कल्याण करना भी संभव है। तो मिश्री होती है, हर जगह मिल जाया करती है। तो मन को स्वस्थ करें। कैसे करें? मन को स्वस्थ करना है तो जिन्होंने मनोयोग को जीत लिया है, जिन्होंने अपने मन को स्थिर कर लिया है, उस मन को करें। कुछ दिनों पहले एक बच्चा मेरे पास में आया, उसके साथ उनके माता-पिता और उनके परिवारजन भी थे। बच्चा आया, बोले महाराज जी मम्मी मुझे डांटती है। मैंने कुछ नहीं बोला। पास में आया, बोले मम्मी मुझे डांटती है। तो मैंने धीरे से उसको बोला कि मेरी मम्मी मुझे डांटती थी। तो बोला फिर आपने क्या किया? मैंने कहा मैं तो महाराज जी बन गया, तुम भी बनोगे? बोले नहीं मैं तो नहीं बनूंगा। तो मैंने डांट खाओ। आपको एक बात बताना चाहता हूं कि जिस तरह से बच्चा यदि अपराध करता है तो उसको माता-पिता उसको डांट लगाते हैं, उसी तरह से आपका मन यदि अपराध करेगा तो मन के अपराध की सजा कौन देगा? मन के अपराध की सजा स्वयं मन के मालिक को देना पड़ेगी, और कोई मन के अपराध की सजा नहीं दे सकता। हमारे मन में गलत भाव उठते क्यों हैं? क्योंकि हम कसाय भाव को जागृत करते हैं। हमारे मन में किसी के प्रति गलत विचार क्यों उठते हैं? क्योंकि हम अपने विचार को व्यस्त करते हैं, व्यर्थ करते हैं। एक बार एक जगह पर झगड़ा हो रहा था, और जब झगड़ा होता है तो इंसान कई तरह की बातें ऐसी बोलता है जो कभी वह सोचता भी नहीं है। तरह तरह की बातें उसके दिमाग में आ जाती हैं। और जब झगड़ा होता है तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मौके की तलाश में रहते हैं कि कब झगड़ा हो, कब डंडे चलें, कब दंगे हो और मैं भी अपना हाथ धो लूं। बहती गंगा में हाथ धोना जिसे कहते हैं। झगड़ा चल रहा था, बहुत झगड़ा बढ़ गया।
झगड़ा इतना बढ़ गया, इतना बढ़ गया कि गाली की जगह गोलियों की नौबत आ गई। इतने में वहां एक संत का काफिला पहुंचा। लोग कह रहे जयकारा गुरुदेव का, जय जय गुरुदेव, और आचार्य सिद्धांत सागर जी महाराज की जय, Mahaveer Bhagwan की जय, ऐसे ऐसे सब महाराजों की जय लगा तो संघ चल रहा है मान लीजिए। तो झगड़ा थोड़ा शांत हो गया। संत की नजर भी पड़ी कि दो समुदाय घमासान लड़ रहे हैं। संत थोड़ी देर वहां खड़े हो गए। जैसे ही थोड़ी देर खड़े हुए तो दोनों समुदाय के लोग गए, बोले उस्तु बंधन, कुछ जैनी भी होंगे, और एक बंधन करता है तो और भी बंधन करने लग जाते हैं। तो जब झगड़ा चल रहा था, जब नमोस्तु का वातावरण हुआ, तो वहां पे जो समुदाय झगड़ रहे थे उनमें कुछ लोगों ने तो सोचा भाई महाराज जी बिहार कर रहे हैं, हम तो बिहार में जाएंगे। आधे आदमी कम हो गए, आधे आदमी इधर उधर हो गए। धीरे धीरे करते करते जो दो आदमी झगड़ रहे थे वह दोनों बचे। तो इतने में उन दोनों के मन में एक युक्ति आई कि हम लोग जो झगड़ रहे हैं वह किस बात को लेकर झगड़ रहे हैं, कि उस संत ने अपना काम कर दिया था। संत ने देखा झगड़ा हो रहा है, उन्होंने कहा पहले तो लोगों को साफ करो। फिर उसके बाद उन्होंने एक धीरे से उपदेश दे गए कि ये झगड़ने वालों याद करना, किस बात को लेकर झगड़ रहे हो यह ध्यान रखना। झगड़ने वालों याद रखना, किस बात को लेकर झगड़ रहे हो ये ध्यान रखना। बस इतना कह के संत चले गए। तो दोनों बोले यार हम झगड़ किस बात को लेकर रहे? तो मालूम चला कि झगड़ इस बात को लेकर रहे हैं कि दो लोगों के बीच में एक आदमी आया, उसने कहा कि यह जो है तुम्हारा जो खेत है उस खेत में अपनी मुंडेर घुसा रहा है, इस खेत में अपनी मुंडेर घुसा रहा है, इस खेत में अपनी मुंडेर घुसा रहा है। तो बोले बोले यार हम लोग इस बात को लेके झगड़ रहे हैं, लेकिन मुझे तो ज्ञान ही नहीं रहा कि मेरे और तुम्हारे खेत के बीच में तो एक खेत है। <coughs> झगड़ा समाप्त, शांति का वातावरण। कहते हैं मन के अंदर से कालीमा दूर होती है तो अपने आप झगड़े समाप्त हो जाते हैं। मन को स्वस्थ करिए, झगड़े समाप्त हो जाएंगे, लेकिन मन स्वस्थ कैसे हो? क्योंकि हमारे मन में एक दूसरे के प्रति विकार, एक दूसरे के प्रति गलतफहमी, एक दूसरे के प्रति उल्टा सोच चल रहा है, तो मन का विकार सही नहीं होगा। मैंने कल कहा था कि बात ना करने से बात बिगड़ती है और बात करने से बात बन जाती है। जो बात नहीं करता तो बातें बिगड़ती हैं, बातें बनती हैं, और जो बात करता है उससे बातें बन जाती हैं। बात में क्या होता है, और जो ज्यादा बात बात के चक्कर में रहता है उसको बात का रोग हो जाता है, फिर शरीर फूलता है। बात के रोगी का आपने देखा होगा, बात के रोगी का शरीर फूलता है, शरीर में कुछ भी नहीं है लेकिन फूलता है। उसी प्रकार से जो अकड़ के चलता है, इधर उधर की बात करता है, वो अंदर से फूलता है।
और जो फूलता है उसको सूल मिलता है। जैसे गद्दा होता है, गद्दा जब ज्यादा फूल जाता है तो क्या करते हैं, लठ मारते हैं उसके ऊपर। जब मैं घर में था, रजाई गद्दे बनते देखता था कि जब गद्दा फूल जाता लोग उसकी ठुकाई पिटाई करते हैं। इसी प्रकार से है तो अभी उसे हर हमेशा ही होता होगा। तो गद्दा जब ज्यादा फूलता है तो उसकी ठुकाई पिटाई होती है, बात का रोग होता है तो लोग दबा दबा के देखते हैं कितनी कितनी है। उसी प्रकार से इंसान के जीवन में जब इस तरह का अहंकार रूपी बात का रोग हो जाता है तो भी उसकी क्या होती है, ठुकाई पिटाई होती है। ठुकाई पिटाई जरूरी नहीं मारपीट हो, कर्मों के द्वारा ठुकाई पिटाई होती है। और कर्म जिसको ठोकते हैं तो कर्म की मार बड़ी भारी, कर्म की मार भरी भारी, ना किसी को दिखती ना किसी को सुनाई देती। कर्मों की मार बड़ी भारी, ना किसी को दिखती ना किसी को सुनाई देती, लेकिन जो इस पर बीतती है उस पर एहसास हुआ करता है। कर्म की मार भरी भारी। तो अपने जीवन में मन से ही शुभ कार्य होते हैं, मन से ही अशुभ कार्य होते हैं। मन में धारण कर लो तो जीवन में सारी चीजें मिल जाएंगी, और मन में मजबूती नहीं है तो कुछ भी काम नहीं होगा। आपसे कहा जाए कि रात्रि में दो बजे आपको उठकर बाहर घूमना है, आप मना कर दोगे ठंड बहुत है, लेकिन जब आपको दो बजे रात को ट्रेन पकड़ना है, फ्लाइट पकड़ना है, तो आप एक बजे उठ के नहा लेते हो। तो क्या है, जिस दिन आपने मन मजबूत कर लिया उस दिन आपने क्या किया कि सारा काम संपन्न कर लिया। और जब आपने मन, मन मजबूत नहीं किया तो आपके सारे काम संपन्न कैसे होंगे। तो अपने जीवन में मन से ही मनुष्य के बंद होते हैं, मन से ही मनुष्य का मोक्ष का द्वार खुलता है। अपने मन को स्वस्थ रखें और मन में बात ना रखें, वचन में के द्वारा कहकर निकाल दें तो तन स्वस्थ हो जाएगा। और मन वचन काय तीनों योग से ही जीवन का कल्याण होता है। लेकिन सबसे पहले मन को रखा कि मन को ठीक करिए। और मन यदि निर्मल है, जैसे एक भजन में कहते थे, मुनि मन निर्मल जैसे है गंगा को जल, कि गंगा का जल कैसा होता है, बिल्कुल स्वच्छ होता है। उसी तरह से मुनियों का मन होता है और श्रावक का मन भी स्वच्छ होता है। लेकिन इधर उधर की बातें, इधर उधर के विचार दिमाग में आते हैं तो मन अशुद्ध हो जाता है, मन खराब हो जाता है। तो मन को शुद्ध बनाए, अशुद्ध ना बनाए। यही जीवन का सार। गुरुदेव आचार्य सिद्धांत सागर जी महाराज।
जय जिनेन्द्र। परम पूज्य बुंदेलखंड के श्री आचार्य श्री सिद्धांत सागर जी महाराज के परम प्रभावक शिष्य परम पूज्य बालयोगी आचार्य श्री सौभाग्य सागर जी महाराज की मंगल प्रेरणा एवं आशीर्वाद से मुनि सुव्रत तीर्थ पल्ला भक्तावरपुर दिल्ली में निर्माण कार्य प्रगति से चल रहा है।
जिसमें भव्य मंदिर के साथ-साथ संत निवास, यात्री निवास, भोजनालय एवं छात्रावास का कार्य प्रगति पर है, जिसमें आप सहयोग कर पुण्यार्जन प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ के जिन चैत्यालय में प्रतिदिन विशेष पंचामृत अभिषेक और शांति धारा होती है। यदि आप भी अपने परिवार की ओर से किसी भी शुभ अवसर, जन्मदिन, शादी की सालगिरह पर संपूर्ण अभिषेक, शांति धारा और पूजन करवाना चाहते हैं तो मात्र 2100 की सहयोग राशि देकर धर्म लाभ ले सकते हैं। और हर शुक्रवार को निर्माणाधीन मुनिसुव्रत तीर्थ पर विराजित मनोकामना पूर्ण पद्मावती माता की गोद भराई मात्र 3100 की सहयोग राशि देकर पुण्यार्जन प्राप्त कर सकते हैं। आप सहयोग राशि के लिए हमारे संयोजकों से संपर्क कर सकते हैं।
इस कार्यक्रम के प्रसारण सहयोगी हैं सौभाग्य कोहिनूर श्रीमान संजय जैन, श्रीमती ममता जैन परिवार ग्रेटर कैलाश दिल्ली। सौभाग्य भक्त श्री मनीष जैन, श्रीमती ऋतु जैन, गरिमा जैन, लक्ष्य जैन परिवार राणा प्रताप बाग दिल्ली। सौभाग्य भक्त श्री तरंग जैन, श्रीमती तनु जैन, इताशा जैन, एकांश जैन परिवार जैन कॉलोनी दिल्ली। सौभाग्य भक्त श्री अश्विनी जैन, श्रीमती निशा जैन, ऋतिका जैन, स्वस्ति जैन, सिद्धांत जैन परिवार सीसी कॉलोनी दिल्ली। सौभाग्य भक्त श्री वीरेंद्र जैन, श्रीमती मुकेश जैन, साकेत दिल्ली। सौभाग्य भक्त राजीव जैन, श्रीमती रीटा जैन, विजयनगर दिल्ली।